प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम गणित ज्ञान कक्षा 5 कार्यपुस्तिका के दिवस 76 के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, दीपिका एक दिन में एक सही तीन बटे चार घंटे किताब पढ़ती है, छः दिन में उसने पूरी किताब पढ़ ली। बताइए पूरी किताब पढ़ने में उसे कितने घंटे लगे, ये हमें बताना है। अब आपको करना कैसे है इस सवाल को, देखिए पूरी किताब पढ़ने में उसे कितना समय लगेगा। एक दिन में वो एक सही तीन बटे चार घंटे किताब को पढ़ती है, तो छः दिन में उसने किताब पढ़ ली, तो मतलब छः दिन में उसने कितने घंटे किताब पढ़ी, तो छः से आप कर दीजिए इसको गुणा। अब देखिए चार कम चार और तीन कितने हुए, सात। सात बटे चार को आप छः से गुणा करेंगे, सात की गुणा छः में होगी, सात छः कितने आएंगे, बयालीस, बयालीस बटे चार। अब बयालीस बटे चार को आप मिश्र भिन्न में बदलिए तो कितना आएगा, दस चौक चालीस, दस सही दो बटे चार, मतलब दस सही दो बटे चार घंटे में वो पूरी किताब पढ़ लेगी। तो हमें यही बताना था कि कितने घंटे में वो पूरी किताब को पढ़ेगी, तो दस सही दो बटे चार घंटे में वो पूरी किताब को पढ़ लेगी। अब देखते हैं अगले प्रश्न को। एक कार एक लीटर में 16 किलोमीटर चलती है, बताइए दो सही तीन बटे चार किलोमीटर लीटर में दो सही तीन बटे चार लीटर तेल में वो कितनी दूर जाएगी, ये हमें बताना है। तो एक लीटर में 16 किलोमीटर चलती है और दो सही तीन बटे चार लीटर में कितनी दूर जाएगी, गुणा कर दीजिए, 16 गुणा इस मिश्र को साधारण भिन्न में बदल दीजिए, चार दूनी आठ और तीन कितने हुए, ग्यारह, ग्यारह बटे चार। अब चार से ये सोलह कटेगा, चार चौक सोलह, चार की गुणा ग्यारह में हो जाएगी, ग्यारह चौक चवालीस, तो चवालीस किलोमीटर दूर वो कार जाएगी। चवालीस किलोमीटर की दूरी वो इतने तेल में तय कर लेगी। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न हमारा सी है, इसमें क्या करना है, एक टेबल का वजन सात सही दो बटे तीन किलोग्राम है, सात सही दो बटे तीन किलोग्राम है एक टेबल का वजन। अब हमें ये बताना है कि ऐसे छः टेबल का कुल वजन कितने किलोग्राम होगा। तो सात सही दो बटे तीन गुणा छः, छः से आप कर दीजिए इसकी गुणा। अब देखिए सात ते इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, तेईस बटे तीन गुणा छः, दो से काटिए, दो तिया छः, तो कितना आया है इसका काटने के बाद में ये सात ते इक्कीस और दो तेईस, तेईस बटे तीन, यहाँ पर तीन आएगा, तीन दूनी छः, यहाँ पर दो आएगा, तो तेईस दूनी कितना हो जाएगा छियालीस, यानी कि ये छियालीस आएगा, तो छियालीस किलोग्राम वो वजन होगा छः टेबल का। अब देखते हैं प्यारे बच्चों हम अपने अगले प्रश्न को। एक मीटर कपड़े की कीमत पंद्रह रुपये है, हर्ष नौ सही तीन बटे पाँच मीटर कपड़ा लेता है, बताइए हर्ष दुकानदार को कितने रुपए देगा। तो एक मीटर तो जो पंद्रह रुपये में आता है, तो बताना है नौ सही तीन बटे पाँच मीटर कपड़े को। इसको साधारण भिन्न में बदल लीजिए, मिश्र भिन्न को, तो नौ पंजे पैंतालीस और तीन अड़तालीस, पंद्रह की गुणा हो जाएगी अड़तालीस बटे पाँच से।
पाँच से काट दीजिए, पाँच तिया पंद्रह, तीन की गुणा करेंगे अड़तालीस में, तीन की गुणा जब आप अड़तालीस में करेंगे तो आएगा एक सौ चवालीस। तो एक सौ चवालीस रुपये कीमत होगी नौ सही तीन बटे पाँच मीटर कपड़े की। अब देखते हैं प्यारे बच्चों अपने अगले प्रश्न को। सही विकल्प पर सही का निशान हमें लगाना है। इसमें दिए गए चित्र में आयत को दो तथा वृत्त को चार बराबर भागों में बांटा गया है। तो यहाँ करना क्या है, यदि दोनों चित्रों के क्षेत्रफल समान हो तो बताइए वृत्त के कितने भाग को छायांकित किया जाए जिससे वो आयत के छायांकित भाग के समतुल्य हो जाएगा। तो आयत और वर्ग वृत्त के क्षेत्रफल दोनों के बराबर हैं। यहाँ देखिए बीच में ये लाइन खींची गई है, मतलब आधे भाग को छायांकित इसमें किया गया है। तो आधा क्षेत्रफल इसका किसके बराबर होगा, इसके आधे भाग के, जितना इसका आधा भाग होगा उतना ही इसका क्षेत्रफल होगा छायांकित भाग का। तो यहाँ ये बताना है कि वृत्त के कितने भागों को हमें छायांकित करना है जिससे कि आयत के छायांकित भाग का क्षेत्रफल भी इतना ही हो जितना वृत्त के छायांकित भागों का होगा। तो अगर हम इसके आधे भाग को छायांकित करेंगे तो वो आयत के छायांकित भाग के क्षेत्रफल के बराबर होगा। मतलब वृत्त के चार भागों में से इसके दो भागों को आप छायांकित कर देंगे तो क्षेत्रफल दोनों के बराबर होंगे। तो इसका विकल्प जो है डी सही है। तो इस तरह से प्यारे बच्चों इस वीडियो में हमने दिवस 76 के अभ्यास प्रश्नों को हल किया है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।